सुन्दर रामू, रहती तो हैं चेन्नई में, पर डेटिंग पूरी दुनिया की लड़कियों के साथ करते हैं पर डेटिंग के बाच्छा सुन्दर ने पिछले एक साल में डेटिंग की डबल सेंचुरी मार ली है यस वो गय हैं दोसोपचीस जेट पर वो भी दोसोपचीस अलग अलग लड़कियों के साथ OMG और सिर्फ इतना ही नहीं उनका टार्गिट है तीनसोपैसाद डिफरेंट लड़कियों के साथ तीनसोपैसाद डेट्स पर जाना भाई, यह तो सच में डेटिंग का किंग है, इसे तो गुरू बनाना पड़ेगा बहुत। I am Sundar Ramu, पेशर और चैने, I am a photographer and an actor, and now I am on a mission to go out on 365 dates in 365 days. Tamil Film Mayakkam Enna के लिए Filmfare के Best Supporting Actor Award के लिए नॉमिनेट हो चुके Sundar के डेट्स के अपने ही चार रूल्स हैं. Rule number one, I never pick the place. आम सफर चल दिये, सही है बाब मुशाए. Rule number two, I never order. Rule number three, I never tell them what to order. Oh bhai, मतलब एक और तरीका, लड़की का दिल जीतने का, जो खिलाएगी खा लोंगा. अब जरा भाईया, रूल नमबर चार भी तो बता दो. Rule number four, and most importantly, I never pay. Okay, so, shall I call for the check? Yes, please, you gotta call for the check. मतलब लड़की के साथ खाना, लड़की के साथ बैठ खर बतियाना, और बिल भी नहीं पे करना. वाओ. ऐसे कौन से हीरे जड़े हैं तुमने सुन्दर भाई, जो 225 लड़कियां तुमारे साथ डेड बर गई और बिल भी उन्होंने बरा. ये आइडिया तो मुझे भी जानना है, गुरू. मामला सिर्फ डेट वेट का नहीं है, ये तो सोशल वर्क भी करते हैं. असली बात तो अब सुनिये. सुन्दर भले ही डेट पर एक रुपया नहीं खर्चते, पर पूरे महिने की डेट में उन पर जितना खर्चा होता है, आइमीन डेट की मील का जितना बिल आता है, उतने ही रुपये NGO में जाके चैरिटी कर देते हैं. वाओ, गुरु मान गए यार, थौट नोबल है और मज़ेदार भी है. सुन्दर भाईया का कहना है कि उन्हें कभी भी रिजेक्शन नहीं मिला. अब्यसली, ऐसे थौट के बाद तो कोई भी लड़की डेट पर चली जाएगी यार. लेकिन कहानी में ट्विस्च है, गाईज, लड़की को सुन्दर ये चैरिटी वाली बात बताते ही नहीं. तो सुन्दर भाई, बातों से दिल जीतते हो या आखों से काम कर देते हो? अच्छा, आप शर्मामत, ये बताओ, आपने अपनी डबल सेंचुरी, I mean, 225 देट्स पर अप्ता किस किस के साथ गई हो? So, if I have to look back at all the people that I've been with, I genuinely had one simple thing, saying I said they had to be above 21, because I don't want them to be paying out of their parents' pockets. So, the oldest was 107, and there have been two ladies in the 90s. My God, 107 years? The range has been crazy, I mean, one day I'm out with a German surfer, the next day I'm out with a television journalist, the day after that I'm out with a politician's wife, the day after that I'm out with a garbage collector, you know, sometimes it's a model, sometimes it's an actor, it's a huge range of people. एक amazing thought को डेटिंग का तड़का, सुंदर का ये फंड़ा एक नया ट्रेंड बन सकता है. किसी अच्छे मकसद के लिए डेटिंग करने वाले इस इंडियन को, OMG ये मेरा इंडिया सलाम करता है.